हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। फ्रेंड, जैसा कि आप सभी को पता है कि परीक्षा बहुत ही नज़दीक है दोस्तों, और मैं डेली आपके लिए मॉक टेस्ट लेके आता हूं दोस्तों। तो आज मैं फिर हाजिर हूं आपके साथ हिंदी का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के क्वेश्चन लेके दोस्तों। मॉक टेस्ट है दोस्तों, आप लोग मॉक टेस्ट को सीरियसली दीजिएगा दोस्तों, आप लोग आंसर भी करते रहिएगा तो साथ साथ में दोस्तों। वीडियो शुरू करते हैं टाइम में वेस्ट करते हुए दोस्तों, और मैं थोड़ा क्वेश्चन जल्दी जल्दी पढ़ूंगा, आपको सिर्फ पाँच सेकंड मिलेंगे राइट आंसर करने के लिए, तो आप लोग भी आंसर करते रहिएगा दोस्तों। और वीडियो के एंड में बताना कि टोटल क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन सही गए हैं दोस्तों। आज मैं पचास प्रश्न डिस्कस करने वाला दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक से जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए भाई, काफ़ी लोग अनसब्सक्राइब देखते हैं, तो कम से कम अगर अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करते हैं, आप डेली देखते हैं, तो कम से कम चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ऑन कर लें, तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, आप एक भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, आप लोग फटाफट देखिए, आंसर भी काफ़ी लोगों ने कर दिया है, आने लगे आंसर। निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी प्रदेश की बोली है? चार बोलियां दी गई हैं, इसमें से आपको बताना है कि कौन सी पहाड़ी प्रदेश की बोली है। ठीक है, उत्तर काफ़ी लोगों ने सही दिया है, सभी लोग उत्तर करें दोस्तों। क्वेश्चन नंबर वन का जो राइट आंसर है सी सही है, कुमाऊनी। ठीक है, आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त स्वर है? निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त स्वर है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर टू का जो राइट आंसर है यहाँ पर वो हो जाएगा आपका, इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे। ठीक है, I hope आपको अब क्लियर दिखता होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर टू का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही है। देखिए देखिए यहाँ पर एक सेकेंड, देखिए क्वेश्चन नंबर टू का जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अब कुछ बच्चों को कंफ्यूजन होगा कि ये संयुक्त स्वर कैसे है, क्योंकि उन्होंने देखिए संयुक्त व्यंजन आपने पढ़ा होगा, ठीक है, संयुक्त व्यंजन आपने पढ़ा होगा, छत्रिज्ञा, ये सारे संयुक्त व्यंजन हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर स्वरों की बात किया जाए कि कौन सा संयुक्त स्वर व्यंजन है, स्वर है, संयुक्त स्वर है, सॉरी संयुक्त स्वर कौन सा है, तो संयुक्त स्वर आपका ए होता है, ठीक है, ए। ठीक है, देखिए थोड़ा सा लिख नहीं पाते हैं इसमें, थोड़ा सा चलता नहीं है ब्रश, देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए ए होता है, ठीक है, ए होता है, उसके बाद में आपका एक होता है ये आओ, ठीक है, ये आपके संयुक्त स्वर में आते हैं। और जो आपने पढ़ा होगा संयुक्त व्यंजन में आते हैं, तो संयुक्त व्यंजन जो दो व्यंजनों से मिलकर बना हो उनको संयुक्त व्यंजन कहते हैं, जो दो स्वरों से मिलकर बना हो उनको संयुक्त स्वर कहते हैं। ठीक है, तो आपका औ जो यहाँ पर संयुक्त स्वर होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री है, देखिए का वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है। ठीक है, आप सभी को मैंने हर बार बताया कि वर्णमाला अच्छे से पढ़ लीजिए दोस्तों, वर्णमाला से काफ़ी क्वेश्चन बनने हैं आजकल। ठीक है, अंतस्थ व्यंजन कौन कौन से हैं, ठीक है, ऊष्म व्यंजन कौन कौन से हैं, कौन सा वर्ग कौन से स्थान से बोला जाता है दोस्तों, ये आप लोग याद कर लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर आप लोग दीजिए, का वर्ग का उच्चारण स्थान कहाँ से है, कहाँ से का वर्ग उच्चारित होता है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, कई लोगों ने सही उत्तर दिया है कंठों। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर है, देखिए ए आई वर्ण है, ए आई वर्ण है, कैसे हैं आप लोग के चार ऑप्शन सामने दिख रहे हैं, आप लोग जल्दी जल्दी उत्तर करें। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर क्या होगा?
देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, कंठ तालव है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपको दिख रहा है, देवेश में कौन सी संधि है। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर फटाफट आप लोग करें दोस्तों, टाइम बहुत कम है और क्वेश्चन ज़्यादा करने हैं तो आप लोग जल्दी जल्दी उत्तर करें। क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर क्या होगा। देखिए आंसर्स आने लगे हैं, ज़्यादा लोग आंसर नहीं कर रहे हैं, आप लोग सभी लोग आंसर करते रहिए दोस्तों, और वीडियो को एक बार शेयर कर दें ताकि ज़्यादा लोग आके देख सकें लाइव। क्वेश्चन नंबर पाँच का जो सही उत्तर है ऑप्शन सी से एक गुण संधि है इसमें, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स है, देखिए षड दर्शन का सही संधि विच्छेद है, आप लोग बताइए। देखिए ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर छः का उत्तर दीजिए आप लोग फटाफट। षड दर्शन का सही संधि विच्छेद क्या होगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर दीजिए आप लोग। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप लेखपाल भर्ती में बैठना चाहते हैं, क्योंकि लेखपाल भर्ती बस जस्ट January के अंत में आने वाली है दोस्तों, अगर आप लोग एलिजिबल हैं तो आप लोग आवेदन जरूर कीजिएगा दोस्तों। और उसके लिए मैंने आज बेस्ट बुक्स बताए हैं, क्योंकि मैं बस जैसे ही आपकी आपकी परीक्षा होती है बारह January को, उसके बाद मैं प्रिपरेशन स्टार्ट कर दूँगा दोस्तों लेखपाल भर्ती का। तो आप लोग बेस्ट बुक्स का वीडियो देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। I hope काफ़ी लोग आवेदन करने वाले हैं इसमें, तो आप लोग हमारे साथ जुड़े रहे, मैं फुल प्रिपरेशन करवाऊँगा, उसमें बेस्ट बुक्स बताए हैं, उसमें आप उसको परचेस कर सकते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छः का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, षट धन दर्शन बराबर षट दर्शन, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन है, निह धन गुण की सही संधि है। निह धन गुण की सही संधि है, आप लोग जल्दी से उत्तर करें। और अगर आपको पता है कि इस शब्द में कौन सी संधि है, ठीक है, तो वो भी आप लोग बताइए, ठीक है, कौन सी संधि प्रयुक्त हो रही है। तो क्वेश्चन नंबर सात का जो सही उत्तर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, निर्गुण, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से कौन सी अशुद्ध वर्तनी है। तो चार शब्द दिया गया है, इसमें से एक ऐसा शब्द है जिसका वर्तनी अशुद्ध है, उसको आपको पहचानना है। तो जल्दी से उत्तर करें, क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर क्या होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ का सही उत्तर जो होगा दोस्तों ऑप्शन सी सही है, संन्यास, ठीक है, ये आपका अशुद्ध वर्तनी है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। देखिए शुद्ध वर्तनी की पहचान कीजिए, ठीक है, आप लोग शुद्ध वर्तनी, अब ऊपर आपको अशुद्ध पहचानना था, यहाँ पर तीन अशुद्ध हैं एक शुद्ध है, ऊपर आपका तीन शुद्ध था, तीन अशुद्ध, तीन शुद्ध था एक अशुद्ध था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो है एक शुद्ध है सिर्फ तीन अशुद्ध है, तो आपको ये स्टेटमेंट पे फोकस करना है, ठीक है, आप लोग कंफ्यूज नहीं होना कि क्या एग्जैक्टली पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर नौ का जो राइट आंसर है काफ़ी लोगों ने सही उत्तर दिया, ऑप्शन सी विषाद, ठीक है, तो विषाद जो लिखा है आपका ये आपका सही शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस है, देखिए संध्या ने कहा मनुष्य नश्वर है, इस वाक्य में कौन, इस वाक्य में किस विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है। जल्दी से उत्तर करें, क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर क्या होगा।
देखिए क्वेश्चन नंबर दस का जो सही उत्तर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए से हो जाएगा, लाघव विराम चिन्ह का प्रयोग हुआ है इस वाक्य में। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, छोटे बच्चे की मुस्कुराहट अत्यंत प्यारी है, इस वाक्य में प्रयुक्त मुस्कुराहट शब्द कौन सी संज्ञा है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का उत्तर फटाफट आप लोग दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यहाँ पर सही हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा है, ठीक है, मुस्कुराहट। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन सी स्त्रीलिंग शब्द नहीं है? तो यहाँ पर दो ऑप्शन आपको सामने दिख रहे हैं, देखिए बाकी ऑप्शन भी नीचे हैं। क्वेश्चन नंबर बारह का उत्तर दीजिए आप लोग फटाफट। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह का जो सही उत्तर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, यहाँ पर सही हो जाएगा खिलौना, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह है, देखिए निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग एक वचन में होता है? निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग एक वचन में होता है? चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से आपको बताना है कि किस शब्द का प्रयोग एक वचन में होता है, ठीक है। तो तेरह का सही उत्तर कई लोगों ने दिया है, ऑप्शन डी सही है, सोना, ठीक है, ये इसका हमेशा एक ही वचन में प्रयुक्त होता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर चौदह है, रानी चाकू से सब्जी काटती है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो आपको मैंने डिटेल में बता रखा है इस कारक के बारे में जो यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है। तो I hope आप लोगों का आंसर नहीं गलत करना है, सभी लोग सही उत्तर देंगे। आई आंसर भी आने लगे हैं, देखिए कई लोग सही उत्तर कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर जल्दी जल्दी सभी लोग करिए, काफ़ी आसान प्रश्न है। देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, करण कारक है, ठीक है। रानी चाकू से सब्जी काट रही है, यानी कि चाकू के द्वारा सब्जी काट रही है, तो के द्वारा कभी जहाँ जहाँ बोध होता है वहाँ आपका करण होता है, और जहाँ से होता है यानी कि अलगाव होता है, जहाँ से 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 का विभक्ति चिन्ह ये दोनों का होता है, जैसे करण का भी होता है, अपदान का भी से विभक्ति चिन्ह होता है, लेकिन यहाँ पर अंतर होता है कि इसमें होता है जो से के द्वारा आता है, जैसे चाकू के द्वारा सब्जी काटी तो यहाँ पर करण कारक होगा, ठीक है, और अपदान में होता है अलगाव का बोध होता है। तो ये डिफरेंट आपको कई बार बता चुका हूँ, इसलिए आपको डिटेल में जानने की कोई जरूरत नहीं, आप सभी को पता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ऐसा ना हो कि कोई आ जाए, वाक्य में रेखांकित शब्द सर्वनाम है। तो यहाँ पर जो ऐसा ना हो कोई आ जाए, तो यहाँ पर कोई कौन सा सर्वनाम है, कैसा सर्वनाम है आपको बताना है। ऑप्शन ए है निज निश्चयवाचक सर्वनाम है, ऑप्शन बी अनिश्चयवाचक, ऑप्शन सी है पुरुषवाचक, ऑप्शन डी है निजवाचक। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का उत्तर आने लगे हैं, जल्दी जल्दी उत्तर करें आप लोग। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा? देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, यहाँ पर से हो जाएगा अनिश्चयवाचक, यहाँ पर कि कोई निश्चित नहीं है कि कौन आया है, कोई आ ना जाए, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह है, मेरा कुत्ता काला है, इस वाक्य में काला शब्द कौन सा विशेषण है? जल्दी से उत्तर करें, क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर क्या होगा?
देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह का जो सही उत्तर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो सही है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए से विधेय विशेषण है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह है। देखिए मैं लड़के को वेद पढ़ाता हूँ, मैं लड़के को वेद पढ़ाता हूँ, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? क्वेश्चन नंबर सत्रह का जल्दी जल्दी आप लोग आंसर करें। देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा, द्विकर्मक है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, मैंने पुस्तक पढ़ी, यह वाक्य है, यह वाक्य कैसा है आपको बताना है। अट्ठारह का राइट आंसर क्या होगा? देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का जो सही उत्तर है ऑप्शन ए सही यहाँ पर, ठीक है, कृतवाचक है, ठीक है, वाक्य। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, वह बाजार, वह जा रहा है, इस वाक्य में प्रयुक्त काल कौन सा है? वह जा रहा है, इस वाक्य में कौन सा काल है आपको बताना है। उन्नीस का सही उत्तर जल्दी जल्दी आप लोग करिए। देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, तात्कालिक वर्तमान है, ठीक है। अभी वो जा ही रहा है, ठीक है, तो अभी वर्तमान में भी वो जा भी रहा है, नहीं कार्य जो है पूरा नहीं हुआ है, ठीक है, तो तात्कालिक वर्तमान है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थितिवाचक अवयव है? जल्दी से उत्तर करें, क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर क्या है? देखिए क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, बाहर, ठीक है, एक स्थिति बता रहा है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, आंधी आई और पानी बरसा, इस वाक्य में और शब्द कौन सा अवयव है? ठीक है, और बताइए क्वेश्चन नंबर एक सौ सॉरी क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर दीजिए, आंधी आई और पानी बरसा, इक्कीस का राइट आंसर दीजिए आप लोग। ऑप्शंस पढ़ें और सही उत्तर दीजिए, देखते हैं कितने लोगों का सही उत्तर जाता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 21 का कई लोगों ने उत्तर सही दिया है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, समुच्चय बोधक है। अब यहाँ पर समुच्चय बोधक क्या होता है? देखिए समुच्चय बोधक उसे कहते हैं जैसे यहाँ पर और जो है ये समुच्चय बोधक है, ठीक है। अब ये समुच्चय बोधक वो चीज़ होते हैं जो जो दो सेंटेंसों को जोड़ने का काम करते हैं, यानी कि दो सेंटेंसों में संबंध दर्शाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आंधी आई, ये एक अलग सेंटेंस हुआ, पानी बरसा ये अलग सेंटेंस हुआ, ठीक है। तो आपको ये जो और लग गया ये जोड़ के एक सेंटेंस बनाया इसने, ठीक है। अलग अलग बोलेंगे तो दोनों सेंटेंस अलग अलग लगेंगे, आंधी आई आंधी आई, ठीक है, पानी बरसा ये अलग हो गया ना, दोनों दोनों शब्द जो हैं दोनों सेंटेंस ये अलग हुए, लेकिन अगर जोड़ने का कोई काम कर रहा है तो वो कर रहा है और, जब और लगा दिया तो दोनों के संबंध दर्शाए जा रहे हैं कि आंधी आई और पानी बरसा, ठीक है। तो आपका जो और है ये समुच्चयवादक बोधक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस है, देखिए मोहन नहीं आने वाला है, इस वाक्य में नहीं कौन सा निपात है? जल्दी से उत्तर करें, क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर क्या होगा?
देखिए क्वेश्चन नंबर 22 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है, नकारात्मक है, ठीक है, नहीं आएगा, यहाँ पर नकारात्मक का बोध हो रहा है, ठीक है, नेगेटिविटी दिखाई जा रही है, पॉजिटिविटी हाँ अवश्य आएगा, जरूर आएगा, हो सकता है आ सकता है, ठीक है, तो यहाँ पर पॉजिटिविटी दिखती है, लेकिन यहाँ पर कहा, कहा जा रहा है मोहन नहीं आने वाला है, ठीक है, तो यहाँ पर नेगेटिविटी आ रही है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, मक्खी का तत्सम है, मक्खी का तत्सम है, जल्दी से उत्तर करें, क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर क्या होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ पर मच्छिका, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है मक्षिका। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस है, देखिए निम्नलिखित तत्सम तद्भव युग्मों में से कौन सा त्रुटिपूर्ण है। चौबीस का उत्तर दें आप लोग, निम्नलिखित तत्सम तद्भव युग्मों में से कौन सा त्रुटिपूर्ण है। चौबीस नंबर का उत्तर दीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का राइट आंसर क्या होगा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, बेल बैल, ठीक है, ये आपका युग्म त्रुटिपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पर जो दिया गया था एक तद्भव था एक तत्सम था उसका, ठीक है, लेकिन यहाँ पर बेल का बैल नहीं होता है, दूसरा है, ठीक है, अलग हो जाएगा, तो इसलिए आपका ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है। तो यहाँ पर पच्चीस का राइट आंसर दीजिए, चारों में से कौन सा तद्भव शब्द है, तो आप लोग आंसर करिए जल्दी जल्दी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, लोभी। तो यहाँ पर लोभी जो है ये तद्भव शब्द है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, सितार किस भाषा का शब्द है। सितार जो है वो किस भाषा का शब्द है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस का उत्तर दीजिए जल्दी जल्दी आप लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, यहाँ पर फारसी भाषा का शब्द है सितार। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्नलिखित में से किस शब्द में अधि उपसर्ग लगा है। तो आपको अधि उपसर्ग किस शब्द में लगा है पहचानना है। सत्ताईस का उत्तर करें जल्दी जल्दी आप लोग। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, अधिकार। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय नहीं लगा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का उत्तर दीजिए आप लोग, निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय नहीं लगा है। तो अट्ठाईस का सही उत्तर जो होगा दोस्तों ऑप्शन डी सही है, दुबला में कोई प्रत्यय नहीं लगा है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर, देखिए क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्नलिखित में से किस शब्द में ता प्रत्यय नहीं लगा है। क्वेश्चन नंबर उनतीस का राइट आंसर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर उनतीस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, मनुष्यत्व, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस है, देखिए कलेश का सही विशेषण है, कलेश शब्द का सही विशेषण कौन सा है, तीस नंबर का राइट आंसर दीजिए। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीस का जो सही उत्तर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए से ये क्लिष्ट। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की तरफ, देखिए निम्नलिखित विशेष विशेषण शब्द युग्म में से त्रुटिपूर्ण की पहचान कीजिए। इकतीस नंबर का राइट आंसर दीजिए।
देखिए क्वेश्चन नंबर इकतीस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए ताप तप्त, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, राज दरबार में कौन सा समास है? क्वेश्चन नंबर बत्तीस का राइट आंसर जल्दी जल्दी आप लोग करिए। राज दरबार में कौन सा समास है? तो बत्तीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी सही है, तत्पुरुष समास है, ठीक है। राज दरबार यानी कि राजा का दरबार। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, शीतोष्ण में कौन सा समास है? शीतोष्ण में कौन सा समास है? तैंतीस का राइट आंसर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस का जो सही उत्तर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, यहाँ पर द्वंद्व समास है, ठीक है। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा संज्ञा पदबंध है? क्वेश्चन नंबर चौंतीस का राइट आंसर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का जो राइट आंसर है ऑप्शन डी से ये रात को पहरा देने वाला, ये संज्ञा पदबंध है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस की तरफ। देखिए मैंने, मैं नहीं जानता कि वह कहाँ है, इस वाक्य में वह कहाँ है कौन सा उपवाक्य है? क्वेश्चन नंबर पैंतीस का उत्तर करें, ऑप्शन सामने है आपके। देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस का जो सही उत्तर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो पैंतीस का राइट आंसर है वो हो जाएगा ए सही है। यहाँ पर पैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, संज्ञा उपवाक्य है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक को डैश रहना चाहिए, इस वाक्य में रिक्त स्थान पर निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग उचित है? तो आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, देश रक्षा के लिए प्रत्येक नागरिक डैश रहना है, रहना चाहिए। छत्तीस का उत्तर दीजिए आप लोग फटाफट। देखिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही है, उदत्त रहना चाहिए। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, अव्य अव्यवस्थित वाक्य खंडों से क्रमबद्ध वाक्य बनाइए और उचित क्रम चुनिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का राइट आंसर जल्दी जल्दी आप लोग करें। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, डी सही है, ठीक है, आपका डी ऑप्शन सही है यहाँ पर। इसको आपको उचित क्रम में व्यवस्थित करना था, तो आपका देखिए पहले थर्ड आएगा, थर्ड यानी शुरू से ही, फिर आपका फोर्थ आएगा अधिकार आर्थिक और सामाजिक अन्याय को, फिर सेकंड आएगा बिना हिंसक विरोध के, फिर फर्स्ट आएगा आपका भारतीय, फिर आपका फिफ्थ आएगा देखिए यहाँ पर चले आए सह सहते हैं, ठीक है, सहते हैं। तो आपका ये सेट सेट हो जाएगा, इसी तरीके से आप लिखिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित पंक्तियों में से सही अलंकार का चयन कीजिए। पानी विच मीन प्यासी, पानी विच मीन प्यासी यानी पानी के अंदर, और मीन का अर्थ होता है मछली का पर्यायवाची होता है मीन मत्स्य, ठीक है। तो पानी के अंदर मछली प्यासी मतलब निकलता है इसका। मोही सूनी सूनी अवय हासी, ठीक है, मोही सूनी सूनी अवय हासी, तो इसका अर्थ बताइए, यानी कि आपका अलंकार कौन सा प्रयुक्त हुआ है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का फटाफट आप लोग आंसर कीजिए, इस पंक्ति में कौन सा अलंकार प्रयुक्त हुआ है। देखिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो सही है वो हो जाएगा सी ऑप्शन सी है, विशोष विशी विशेषोक्ति। जहाँ पर करण के होते हुए भी कार्य नहीं होता है वहाँ पर आपका विशेषोक्ति होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, किस छंद में छब्बीस मात्राएं होती हैं और चौदह बारह पर यति होती हैं। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का राइट आंसर दीजिए, काफ़ी ईजी है, छंद से ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का फटाफट आप लोगों को सही उत्तर देना है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो सही है ऑप्शन बी सही हो जाएगा, गीतिका होता है वो। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस है, रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है। तो रौद्र रस का स्थायी भाव आपको, भाव आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी का राइट आंसर दीजिए जल्दी जल्दी आप लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी का जो राइट आंसर है ऑप्शन ए सी, ये क्रोध का स्थायी भाव रौद्र होता है। आगे चलते हैं, question number question number forty one है, कामायनी महाकाव्य के रचयिता कौन है। कामायनी महाकाव्य के रचयिता कौन है, साहित्य से प्रश्न है, जल्दी से उत्तर करें। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का राइट आंसर जो होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, जयशंकर प्रसाद। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की तरफ। देखिए निम्नलिखित में से कौन जीवनी है, तो यहाँ पर चार चीज़ें दी गई, चार ले, लेख दिए गए हैं, तो इसमें से कौन सी जीवनी है आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू का जो राइट आंसर है ऑप्शन सी सही, आवारा मसीहा एक जीवनी है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री की तरफ। देखिए फोर्टी थ्री क्या कह रहा है, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा। चार ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं, आप लोग जल्दी से उत्तर करें। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का राइट आंसर क्या है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा, अपनी शर्म छिपाने के लिए व्यर्थ झुंझलाना, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, निम्नलिखित में से यु निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो आपको फोर्टी फोर का राइट आंसर जल्दी जल्दी करना है, जल्दी से उत्तर करें आप लोग।
देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी से हो जाएगा, युद्ध हो रहा है। ठीक है, आगे चलते हैं, यह वाक्य शुद्ध है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा मूक का अनेकार्थक शब्द नहीं है? अनेकार्थक शब्द नहीं है कौन सा, ये आपको बताना है। तो जल्दी से उत्तर करें, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का राइट आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर पैंतालीस का जो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी यहाँ पर सही है, शांत। ठीक है, ये आपका मूक का अने अनेकार्थक शब्द नहीं है। ठीक है, मूक का मतलब जो कम बोलता हो, चुप रहता हो, विवश हो, गूंगा हो, लेकिन शांत नहीं होता है, शांत गंभीर का होता है। ठीक है, आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छियालीस है, पार्थिव शब्द के लिए सही वाक्य का चयन करें। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का राइट आंसर दीजिए आप लोग फटाफट। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो सही है वो हो जाएगा बी ऑप्शन सही, जिसका संबंध पृथ्वी से हो उसे पार्थिव कहते हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, निम्नलिखित विकल्पों विकल्पों में से शब्द युग्म अंश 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 के उपयुक्त अब अर्थ भेद का चयन कीजिए। तो यहाँ पर जो शब्द दिया गया है दोनों, उसका उसी क्रम में कौन सा अर्थ सही है यहाँ पर चार ऑप्शन में से वो आपको बताइए ना, बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का राइट आंसर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, कंधा और भाग। देखिए अंश जो है ये पहले वाले का मतलब है कंधा, और ये जो अंश है ये भाग का अंश है, अंक का अंश है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पर एक दिया गया है गद्यांश क्या है, ये देखिए वाक्य काव्यांश को पढ़कर कुछ प्रश्न के उत्तर देने हैं। तो देखिए छोटा सा है, पढ़ लेते हैं। कुछ भी बन बस कायर मत बन, ठोकर मार पटक मत माथा, तेरी राह रोकते पाहन, कुछ भी बन बस कायर मत बन, ले दे ले ले देकर जीना क्या जीना, कब तक गम के आंसू पीना, मानवता ने तुझको सींचा, बहा युगों तक खून पसीना। अब अड़तालीस नंबर इसी पे आधारित है प्रश्न, कवि का कवि क्या करने की प्रेरणा दे रहा है। चार ऑप्शन है, जल्दी जल्दी उत्तर करें आप लोग। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, रुकावटों को ठोकर मारने की कई लोगों ने सही उत्तर दिया है। आगे चलते हैं नेक्स्ट, इसी पर आधारित प्रश्न है, कवि के अनुसार किस प्रकार का जीवन व्यर्थ है। जल्दी से उत्तर करें, इस कविता के माध्यम से उसने क्या बताया है कि किस प्रकार का जीवन व्यर्थ है। क्वेश्चन नंबर उनचास का राइट आंसर जल्दी जल्दी आप लोग करें दोस्तों। ये आखिरी क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, और इसी के साथ में हम इस सेशन को समाप्त करेंगे। आप लोगों को जो लेखपाल वाली बताई है मैंने वीडियो, उस वीडियो को जरूर देखिएगा, उसमें बेस्ट बुक्स के बारे में बताया है दोस्तों। वीडियो की जो आ, लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। और जो ये भर्ती है लेखपाल की वो जनवरी के आखिरी मंथ यानी कि आखिरी सप्ताह में आने वाली है दोस्तों। ये एक आ, हमें पता चल रहा है अंदर से और सूत्रों के मुताबिक पता चल रहा है कि हाँ आने वाली है दोस्तों। और इस बार पक्का लग रहा है आ जाएगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इसके बारे में बातचीत हो रही है। ठीक है दोस्तों, तो आप लोगों को मैंने काफ़ी बच्चे कह रहे थे कि सर बुक्स वगैरह बताइए, स्टार्ट कर दें प्रिपरेशन, हम खाली बैठे हैं, वीडियो की परीक्षा हो गई है तब से, तो उन लोगों का समान हिंदी और सामान्य ज्ञान तो प्रिपरेशन है ही उनका, आराम से वो गणित वगैरह पढ़ने स्टार्ट कर देंगे। तो आप लोग बुक्स के बारे में बता दिया, जो परचेस करना चाहते हैं वो खरीद सकते हैं दोस्तों, और मैं सजेशन दे रहा हूँ, अपना ओपिनियन दिया है मैंने, आप लोग वीडियो को जरूर देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 49 का जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही है, समझौतावादी जीवन व्यर्थ है। इसी के साथ इस सेशन को समाप्त करते हैं, नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों फॉर वॉचिंग।